तो हेलो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने क्या देखा था, हम लोग ने हमारे चैप्टर नंबर फिफ्थ चैप्टर के एक्सरसाइज नंबर 5.1 को कंप्लीट कर दिया था, जहाँ पे हमने लोकस ऑफ पॉइंट के ऊपर कितने सारे क्वेश्चन देखे थे, उनको उनके ऊपर बेस बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन को समझा था। आज का जो वीडियो यहाँ पे हम लोग बहुत ही अच्छी सी चीज सीख रहे हैं जिसका नाम है स्लोप के ऊपर सारे के सारे क्वेश्चन देखने वाले हैं। स्लोप का थोड़ा सा पार्ट आपने टेंथ स्टैंडर्ड में भी देखा हुआ है, यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा अपने आप को गियर अप करेंगे, लेवल अप करेंगे। इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन मतलब ये टाइप जो आप लोग सीखने वाले हैं, इसी का थोड़ा सा एडवांस वर्जन आप लोग को ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में भी मिलेगा, जहां पे आप लोग को पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे। आज का जो वीडियो यहाँ पर हम लोग देखने वाले स्लोप और स्लोप के ऊपर बेस्ड थोड़े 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 क्वेश्चन और उनसे किस तरीके से क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करना है, किस तरीके से फॉर्मूले को हम लोग को यहाँ पे इस्तेमाल करना है, वो यहाँ पर देखने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आज के वीडियो में हम लोग ये सारी चीजें देखने वाले हैं, ठीक है। तो कैसे आप सभी लोग, I hope you are fine. तो मैं नशा स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल JR College पर। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक आपने मुझे मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो नहीं किया हो तो 97 अंडरस्कोर मंसूरी पे जाके आप सिंपली मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट किया जाए आज का वीडियो। तो आज के वीडियो में क्या देखने वाले, आज का वीडियो कौन सा चैप्टर दोस्तों, कौन से चैप्टर पे बेस्ड होने वाला है, फिफ्थ चैप्टर पे स्ट्रेट लाइन, ठीक है। अब यहाँ पर लेक्चर नंबर थ्री चल रहा है, exercise number 5.2 question number 1 से लेकर 11 तक के सारे क्वेश्चन देखेंगे। टॉपिक है slope, parallel lines and intersecting lines, perpendicular lines, angles between the intersecting lines, ये सारी चीजें अपन यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करता हूं मैं यहाँ पर एक और चीज। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं स्ट्रेट लाइन के साथ। तो आप लोगों ने लाइन देखा रहेगा, लाइन कैसे भी हो सकती है, ऐसे वैसे कैसे भी हो सकती है, लेकिन वो लाइन जो है मोस्टली एक एक्सिस पे या दो एक्सिस पे जाके इंटरसेक्ट करती है। अगर एक एक्सिस पे ही इंटरसेक्ट कर रही है तो पहले दो एक्सिस पे इंटरसेक्ट करने लाइन अपन देखते हैं। ये लाइन ऐसे भी हो सकती है, देखो लाइन ऐसे करके भी हो सकती है, यहाँ पे और यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है। तो कोई भी एक लाइन है ना मोस्टली दो, एक या फिर दो दो एक्सिस पे जाके इंटरसेक्ट करती है, और उस जब भी वो एक्सिस पे इंटरसेक्ट करती है तो वहां पर एक दो पॉइंट फॉर्म होता है। अब यहां पर देखो ये एक्स एक्सिस के ऊपर इंटरसेक्ट कर रही है एक पॉइंट पर, जहां पे पॉइंट है ए कॉमा जीरो, और वाई एक्सिस पे इंटरसेक्ट कर रही है मेरे एक पॉइंट पे, जो पॉइंट है मेरा जीरो कॉमा बी। तो यहां पर ए पॉइंट पे जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है उस पॉइंट को बोलेंगे अपन, जहां पे ए है यहां पर ये पॉइंट, इसे बोलेंगे अपन एक्स इंटरसेप्ट, और वाई एक्सिस पे जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा उसे बोलेंगे वाई इंटरसेप्ट। तो इंटरसेप्ट का मतलब ये होता है कि कोऑर्डिनेट एक्सिस पे जिस जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है वो होता है इंटरसेप्ट्स। तो यहां पर हमारे पास एक्स इंटरसेप्ट है ए और वाई इंटरसेप्ट है बी। सपोज कोई लाइन है जो एक्स एक्सिस को पैरेलल है, तो वहां पर हमारा ये एक्स इंटरसेप्ट होगा कि वाई इंटरसेप्ट होगा। ऑब्वियसली ये वाई इंटरसेप्ट होगा और इसका एक्स इंटरसेप्ट एग्जिस्ट ही नहीं करेगा क्योंकि पैरेलल टू एक्स एक्सिस और एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट नहीं करेगा। सिमिलरली अगर कोई लाइन अगर वाई एक्सिस को पैरेलल है तो सिर्फ और सिर्फ वो एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा, वाई एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा ही नहीं। तो यहाँ पर पॉइंट मेरा क्या बन जाएगा दोस्तों, ये पॉइंट मेरा सिंपल सा बन जाएगा। कोई भी पॉइंट मान लो कि मैं सी कॉमा जीरो लिखता हूँ तो ये सी कॉमा जीरो, तो मेरा एक्स इंटरसेप्ट यहाँ पे होगा सी। समझ में आ रहा है ये चीज, ठीक है। तो ये था मेरा इंटरसेप्ट का फंडा। आप स्लोप का फंडा देखते हो।
कोई भी लाइन है उसके ऊपर सिर्फ अपने को दो पॉइंट्स पता है, जैसे कि एक पॉइंट है x one comma y one, B को दूसरा पॉइंट है x two comma y two. कोई भी दो पॉइंट पता है तो अपन उसका स्लोप निकाल सकते हैं। फॉर्मूला कुछ इस तरीके से आता है, y two minus slope is equal to y two minus y one upon x two minus x one. अब स्लोप को अपन एम से भी डिनोट करते हैं तो m is equal to y two minus y one upon x two minus x one भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब स्लोप का एक और फॉर्मूला होता है, मान लेते हैं कि इस लाइन को मैं थोड़ा सा एक्सटेंड करता हूं। अब देखो ये एक्सटेंड करने के बाद कुछ इस तरीके दिखने लग जाएगा। तो ये एक्स एक्सिस पे कोई तो भी एंगल बना रहा है थीटा, तो इस एंगल के बारे में अगर हम लोग को पता होगा तो भी अपन क्या निकाल सकते हैं, slope. Slope is equal to tan theta इस फॉर्मूले में डाल के, ठीक है। तो यहाँ पर वही लिखा है where angle is, where theta is angle between, between x axis and given line. X axis and given line के बीच का एंगल होना चाहिए, लेकिन वो एंगल मेजर कैसा होना चाहिए, एंटी क्लॉकवाइज। अपन लाइन और एंगल चैप्टर में क्या पढ़ा, angle always taken as in anti clockwise direction. अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है तो नेगेटिव एंगल हो जाएगा। पैरेलल लाइन, दो पैरेलल लाइन है, उनका स्लोप क्या होगा, ऑब्वियसली सेम। स्लोप मतलब ही क्या होता है, ढलान। दो चीजों का अगर स्लोप सेम है मतलब ढलान सेम है, और ढलान सेम है तो उनका स्लोप भी क्या आ जाएगा, सेम। तो यहाँ पे ए बी एक लाइन है और पी क्यू एक लाइन है, तो slope of line A B is equal to slope of line P Q. समझ में आ गया। उसी तरीके से मैंने यहाँ पर लिखा M one is equal to M two. अब हम लोग बढ़ते हैं एक और इंपॉर्टेंट चीज के ऊपर जो हमारा है for a point which are collinear. अगर तीन पॉइंट कोलिनियर है तो यहाँ पर देखो एक लाइन बना है, तीनों पॉइंट को मैंने इसके ऊपर डिनोट कर दिया। अगर पी क्यू आर कोलिनियर है तो मतलब P slope of P Q is equal to slope of Q R. ये कंडीशन आप लोग को समझ में आ जानी चाहिए। अब लास्ट टॉपिक मतलब सेकंड लास्ट टॉपिक, इसके बाद देखो छोटा सा टॉपिक देखना है। अब slope of slope relation between perpendicular lines. अगर दो लाइन परपेंडिकुलर है और दोनों का हम लोग को स्लोप पता है, एक का मान लेते हैं स्लोप m1 है, दूसरे का स्लोप है m2, तो दोनों के बीच का रिलेशन क्या है, m1 multiply by m2 is equal to minus one. बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग को ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में ये चीज दिखने वाली है, तो फटाफट से इन सारी चीजों को नोट कर लेना, ठीक है। हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब angle between the intersecting line, दो इंटरसेक्टिंग लाइन उनके बीच का एंगल क्या होगा वो हम लोग को पता करना था। कैसे पता करेंगे, तो मान लो कि दोनों का स्लोप हमें पता है, दो लाइन है, दोनों इंटरसेक्ट करें एक एंगल पर और दोनों का स्लोप हमें पता है, तो tan theta is equal to क्या फॉर्मूला हो जाएगा, मॉड के अंदर, ये मॉड बहुत इंपॉर्टेंट है पॉजिटिव वैल्यू के लिए, मॉड के अंदर m1 one minus m two upon one plus m one m two. अगर one plus m one m two इसकी वैल्यू अगर सपोज जीरो हो गई, ये पूरा वैल्यू कन्वर्ट हो गया जीरो में कन्वर्ट हो गया, तो मतलब क्या दोनों के बीच का, दोनों भी कैसी लाइन होंगी, परपेंडिकुलर लाइन्स होंगी, और दोनों के बीच का एंगल कितना होगा, 90 डिग्री होगा। तो यहाँ पर इस तरीके से अपन निकाल सकते हैं, बहुत ही इजी चीजें है ये सारी चीजें। अब आगे बढ़ते हैं। ओके, इंटरसेक्टिंग एक्सरसाइज नंबर 5.2 के का पहला क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, जहां पे क्वेश्चन में बोला find the slope of the line where where the coordinates are given. तो यहाँ पे स्लोप ऑफ लाइन AB निकालना है, तो स्लोप ऑफ लाइन AB निकाल रहे हैं, स्लोप ऑफ लाइन AB निकाल रहे हैं। अब इसको निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है y2 two minus y one upon x two minus x one. अब y2 किसको ले, x2 किसको ले, सबसे पहले ये डिसाइड करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसको सबसे पहले मैं थोड़ा सा नीचे लेता हूं और यहाँ पे पॉइंट्स को डिनोट कर देता हूँ। A मेरे पास क्या है, टू कॉमा माइनस वन है, इसको मैं मान लेता हूं कि ये मेरा क्या है, x one comma y one है। जैसे मैंने x one comma y one माना, उसी तरीके से मैं b को x two comma y two मान लेता हूं। तो four comma three is corresponds to, इस करस्पॉन्ड का सिंबल फोर कॉमा यहाँ पे क्या हो जाएगा, x two comma y two, ठीक है।
वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करते हैं। Y2 की वैल्यू है थ्री, y1 की वैल्यू है माइनस वन, तो यहाँ पे लिखता हूँ three minus minus of minus one, देखो पहले से माइनस और एक और माइनस वन आ गया तो ब्रैकेट डालना पड़ गया। x2 की वैल्यू है हमारे पास फोर और इसकी वैल्यू कितनी है two, minus minus plus three plus one कितना हो जाएगा फोर, फोर माइनस टू कितना हो जाएगा टू, टू वन जा टू टू जा, तो यहाँ पे कितना आ गया टू आ गया। तो दोनों slope of line A B क्या आ गया हमारे पास टू आ गया। अब जैसे ए बी का निकाला वैसे ई एफ का भी निकाल सकते हैं सेम वे में। तो यहाँ पे ई में लिखता हूँ टू कॉमा थ्री और इसके कोऑर्डिनेट्स में लिख देता हूँ x one comma y one, ठीक है। अब एफ में लिखता हूँ टू कॉमा माइनस वन, इसी तरीके से मैं इसके भी कोऑर्डिनेट्स लिख देता हूँ x two comma y two, ठीक है। अब बढ़ते आगे, स्लोप ऑफ ई एफ निकालना, slope of line E F formula क्या हो जाता है दोस्तों, y two minus y one upon x two minus x one. Y two की वैल्यू कितनी है माइनस वन, वाई वन की value minus three, x two की वैल्यू टू, टू माइनस टू, ये कितना का माइनस फोर अपॉन कितना हो गया जीरो। अब जीरो से डिवाइड करोगे तो दोस्तों ये वाला स्लोप एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, slope does not exist, does not exist. तो अपन क्या लिखेंगे, slope of line A B does not exist, क्योंकि माइनस फोर अपॉन जीरो हमें पता नहीं है। तो इसी तरीके से हम लोग को ये मिल गया स्लोप ऑफ लाइन, हम लोग को जीरो भी मिल सकता है। तो एक लाइन है जिसका स्लोप जीरो, मतलब कि वो पैरेलल है एक्स एक्सिस को, समझ रहे हो क्या बता रहा हूं। अगर कोई लाइन अगर एक्स एक्सिस को पैरेलल है तो उसका स्लोप क्या होने वाला है दोस्तों, स्लोप क्या होने वाला है, जीरो होने वाला है। ये चीज को आप लोग को समझ लेना है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। If x intercept and the y intercept of a line L are two and three, इसका मतलब क्या हुआ, तो इसे हम लोग कोऑर्डिनेट सिस्टम बना के समझेंगे। सबसे पहले मैंने एक क्या बना लिया, एक्स और वाई का सिस्टम बना लिया, जहां पे किसको बोलते हैं कार्टेशियन सिस्टम, ठीक है। कार्टेशियन सिस्टम मैंने बना लिया। अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक्स एक्सिस डिनोट कर देता हूँ, यहाँ पे वाई एक्सिस। अब एक लाइन है जो एक्स एक्सिस पे पॉइंट टू पे इंटरसेक्ट कर रही है और वाई एक्सिस पे पॉइंट थ्री पे इंटरसेक्ट कर रही है। ये कैसे पता चला मुझे, क्वेश्चन में ही बोला हुआ है x intercept and y intercept are given. ठीक से रीड करेंगे, if x intercept and y intercept of line L is two and three are two and three, मतलब इसका एक्स इंटरसेप्ट कितना है टू, तो पॉइंट हो जाएगा टू कॉमा जीरो। इसका वाई इंटरसेप्ट है थ्री, तो क्या हो जाएगा जीरो कॉमा थ्री। इस तरीके से मुझे पॉइंट्स मिल गए, ठीक है। तो मेरे पास मैं इस पॉइंट का नाम देता हूं ए, इस पॉइंट का नाम देता हूं मैं बी। तो ए मेरे पास क्या है two comma zero and B मेरे पास क्या है जीरो कॉमा थ्री। अब क्वेश्चन में क्या फाइंड आउट करने बोला है, find the slope of line A L. तो स्लोप ऑफ लाइन एल निकाल रहे हैं, तो स्लोप ऑफ लाइन फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, लाइन होगा हमारे पास y2 two minus y one upon x two minus x one. अब आप लोग इसको डिनोशन दे दो, ये हो जाएगा x one comma y one और ये हो जाएगा x two comma y two, x two comma y two, ठीक है। अब y two minus y one मतलब थ्री माइनस जीरो, यहाँ पर स्लोप क्या हो जाएगा, स्लोप ऑफ लाइन कौन सा दोस्तों, लाइन का नाम है L is equal to y two minus y one, यानी थ्री माइनस जीरो upon zero minus two, three minus zero कितना होता है? थ्री, ये हो जाएगा माइनस टू, ठीक है। आप लोग शायद इसको पॉइंट में भी ला सकते हैं, अदरवाइज ऐसे भी रखेंगे तो भी चलेगा। कितना जाएगा? माइनस थ्री बाई टू। तो ये आप लोग का आंसर है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, Exercise नंबर 5.2 बड़ा ही सिंपल है, कुछ भी नहीं है इसमें। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, find the slope of line whose inclination 30 degree. अब थीटा हमें 30 डिग्री दिया हुआ है, हमें क्या फाइंड करना है? स्लोप फाइंड करना है। स्लोप का फॉर्मूला मैंने क्या बताया था, m is equal to tan theta, जब भी हमें थीटा दिया होता है तो tan thirty, tan thirty की वैल्यू कितनी होती है दोस्तों? वन बाई रूट थ्री। तो ये भी इजी है, जैसे अपन ने ये निकाला सेम वे में अपन ये भी निकाल सकते हैं। यहाँ पे हमें थीटा की वैल्यू पाई बाय फोर दी हुई है, पाई बाय फोर यानी कि 45 डिग्री, यानी tan theta यानी स्लोप की वैल्यू क्या हो जाएगी दोस्तों? स्लोप हमारे पास होगा, स्लोप हमें फाइंड आउट करना है। अब स्लोप का फॉर्मूला, स्लोप को अपन m लिखते हैं, m is equal to what? Tan theta. Tan theta यानी कितना हो जाएगा? Tan 45 pi by four, pi by four की वैल्यू कितनी होती है? वन, तो हमें m की वैल्यू कितनी मिल गई? वन। तो इस तरीके से हम लोग ने चार क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। अब a line makes x, a line makes intercept three and three on the coordinate axis, find the inclination of line. अगर एक लाइन है वो थ्री और थ्री का इंटरसेप्ट बना रही है, कौन से एक्सिस के साथ, आ, किसके साथ बना रही है दोस्तों? ये बना रही है कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ। ये मेरे कोऑर्डिनेट एक्सिस दो ही होते हैं, एक होता है एक्स एक्सिस, दूसरा होता है वाई एक्सिस। यहाँ पे लिखता है एक्स एक्सिस और यहाँ पे लिखता हूं मैं वाई एक्सिस। अब ये कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ क्या बना रहा है? इंटरसेप्ट बना रहे हैं। कौन से दोस्तों? थ्री एंड थ्री। दोस्तों ये प्लस थ्री यहाँ पे होता है, ध्यान देना यहाँ पर प्लस थ्री होता है और यहाँ पर भी प्लस थ्री होता है। देखो दोनों भी प्लस थ्री और प्लस थ्री है। अगर नेगेटिव में एक्स वाई होता तो मैं नीचे की तरफ जाता, लेकिन दोनों भी पॉजिटिव मतलब थ्री यहाँ पे आता है मेरा एक्स और यहाँ पर मेरा क्या आता है, ये भी थ्री होता है, तो पॉइंट हो जाएगा थ्री कॉमा जीरो और ये हो जाएगा जीरो कॉमा थ्री। तो ये लाइन मेरा इंटरसेप्ट बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ। मेरे हिसाब से ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल था। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ए और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, find the inclination of line. इस लाइन का हम लोग को इंक्लिनेशन फाइंड आउट करना है। अब इंक्लिनेशन मतलब क्या, एंगल फाइंड आउट करना है विद एक्स एक्सिस, ये थीटा फाइंड आउट करना है। कैसे फाइंड आउट करेंगे, बड़ा ही सिंपल है। सबसे पहले अपन क्या निकालेंगे, इस लाइन का स्लोप निकाल लेंगे। तो slope of line A B, slope find out करेंगे सबसे पहले। Slope of line A B क्या हो जाएगा दोस्तों, इसको अपन पहले फाइंड आउट करेंगे। तो ए लिख देता हूँ, ए मेरे पास क्या है दोस्तों, three, three comma zero and B मेरे पास क्या है, जीरो कॉमा थ्री। इसको लेता हूँ X one comma Y one, इसको लेता हूँ मैं X two comma Y two, ठीक है। तो इंक्लिनेशन हम लोग को निकालना है, तो इंक्लिनेशन के लिए सबसे पहले स्लोप निकालना पड़ेगा। तो स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है, Y two minus Y one upon X two minus X one, ठीक है। अब वाई टू की वैल्यू कितनी है हमारे पास, वाई टू हमारे पास है, um, थ्री, तो three minus zero upon zero minus three, zero, देखो थ्री माइनस जीरो अपॉन में जीरो माइनस थ्री, इस तरीके से आ गया। अब यहाँ पे ध्यान देंगे तो थ्री माइनस जीरो थ्री होता है, ये हो जाएगा minus three, cancel minus one बच गया। तो स्लोप की वैल्यू कितनी मिल गई, स्लोप की वैल्यू मिल गई हम लोग को माइनस वन। लेकिन हम लोग को पता है slope also is equal to what, tan theta. Slope क्या होता है, tan theta भी होता है। देयरफॉर tan theta की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन।
अब टेन की कौन सी वैल्यू वन होती है वो याद करो, माइनस पहले बाद में देखेंगे। तो टेन की कौन सी वैल्यू माइनस वन होती है, माइनस नहीं प्लस, वो होती है पाई बाय फोर यानी फोर्टी फाइव डिग्री। ठीक है, आप लोग पाई बाय फोर भी लिख सकते हैं, फोर्टी फाइव भी लिख सकते हैं, मैं फोर्टी फाइव लिखता हूँ। अब क्या करना है, नेगेटिव को अंदर खींचना है। तो याद करो टेन कौन से क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, टेन हमारा, टेन हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में एंड फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है। तो अपन सेकंड क्वाड्रेंट में ही जाएंगे, फोर्थ क्वाड्रेंट में नहीं जाएंगे। तो सेकंड क्वाड्रेंट में जाओ आप लोग, यहाँ पे हमारा ये होता है वन एटी। ठीक है, आप लोग को अलाइड एंगल वाला फंडा याद होना चाहिए। अगर नेगेटिव को अंदर लेना है तो सेकंड क्वाड्रेंट में, और सेकंड क्वाड्रेंट मतलब कितना, पाई माइनस थीटा। तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, tan थीटा वैसे ही नेगेटिव को अंदर लिया, tan पाई, पाई यानी कि वन एटी माइनस थीटा, इस तरीके से लिख दिया। दोनों साइड से कंपेयर करने के बाद थीटा की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, कैंसिल करो, यहाँ पे मिल जाएगा 135 डिग्री। तो मेरा एक्स एक्सिस का इंक्लिनेशन कितना गया, थीटा की वैल्यू आएगी 135 डिग्री। इस तरीके से मुझे मेरा आंसर मिल गया। तो बड़ा ही सिंपल सा फंडा था दोस्तों, आप लोग को होप ये चीज समझ में आ गई होगी। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्योंकि हमारा देखो लाइन हमारा सेकंड क्वाड्रेंट की तरफ ही जा रहा है, इसलिए हम लोग को वो सेकंड क्वाड्रेंट में ही समझना है। अब अगर नेगेटिव साइड में जाते हैं तो यहाँ पर पूरा एंगल अपन निकालते हैं तो ये भी मिल, हम लोग को मिल जाता है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट में पूरा एंगल यहाँ से आते निकालते तो भी अपना फोर्थ क्वाड्रेंट में आता है, उस टाइम पे भी अपन इंक्लिनेशन निकाल सकते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब without using the Pythagoras theorem show that points A B C, A B C मेरा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है दोस्तों, are the vertices of right angle triangle. अब आप लोग ये बताओ कैसे किया जाएगा। राइट एंगल ट्रायंगल मतलब क्या, दो लाइन के बीच का एंगल 90 डिग्री होना चाहिए। अब कैसे करेंगे वो हम लोग को पता है। हमने कहा अगर दो लाइन अगर परपेंडिकुलर है तो दोनों के बीच का स्लोप का वैल्यू कितना होता है, माइनस वन। तो स्लोप ऑफ लाइन सबकी निकालनी पड़ेगी, तो अपन डायरेक्ट डायरेक्ट करते हैं। Slope of line A B निकालते हैं, स्लोप ऑफ ए बी पहले निकालते हैं। फॉर्मूला क्या बनता है, Y two minus Y one upon X two minus X one. तो सबसे पहले इसको उठा के थोड़ा नीचे ले लो, यहाँ पर सारे वैल्यूज लिख लो। ए की वैल्यू लिख लो फोर कॉमा फोर, बी की वैल्यू लिख लो थ्री कॉमा फाइव एंड सी की वैल्यू लिख लो minus one comma minus one. ठीक है, अब क्या, अब हमें स्लोप का फॉर्मूला भी लिख लेना चाहिए मेरे हिसाब से, ताकि अभी देखो सारे पॉइंट्स को अपन x one y one x two y two x three y three नहीं लिख रहे, डायरेक्ट करेंगे, थोड़ा सा अपन शॉर्टकट में करेंगे। स्लोप का formula y two minus y one upon x two minus x one. ठीक है, नीचे वाले को वाई टू ले लेना, ऊपर वाले को एक्स वाई वन ले लेना। अब यहाँ पर देखो अपन ए बी के निकाले तो five minus four upon three minus four, five minus four कितना होता है, ये हो जाएगा वन। ठीक है, नीचे करता हूँ इसके, फाइव माइनस फोर क्या हो जाता है वन, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ वन और ये कितना जाएगा माइनस वन, तो कितना आ गया हमारा slope minus one, slope of A B मिल गया। अब ये स्लोप ऑफ ए बी निकाला, सिमिलर वे में क्या निकालेंगे अपन, स्लोप ऑफ बी सी निकालेंगे, स्लोप ऑफ बी सी। ठीक है, ओके, अब बी सी को निकालते हैं, बी सी मतलब क्या हो जाएगा y two minus y one, minus one minus five, minus one minus three.
समझ में आ रहा है? माइनस वन माइनस फाइव कितना हो गया? Minus one minus five minus six, minus one minus three कितना हो गया दोस्तों? Minus one minus three minus four, यहाँ पर मिल जाएगा minus six upon minus four. अब दोनों कौन से टेबल में कैंसिल हो रहा है दोस्तों, ध्यान दो, दोनों भी टू के टेबल में कैंसिल हो रहा है, तो नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल। यहाँ पे मिल गया हम लोग को slope of line, slope of line कौन सा दोस्तों, ABC, slope of BC हमें मिल गया दोस्तों थ्री अपॉन टू, तो थ्री अपॉन टू लिख देते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, स्लोप ऑफ एसी भी निकाल लेते हैं। स्लोप ऑफ एसी क्या आ जाएगा दोस्तों, ध्यान देना अब यहाँ, एसी, एसी मतलब इन दोनों के बीच का स्लोप। अब कैसे निकालेंगे, देखो नीचे वाले को मैंने बोला कि वाई टू पकड़ो, ऊपर वाले को वाई वन, तो minus one minus four upon minus one minus four, ठीक है, इतना समझ में आ गया। Minus one minus four minus five, minus one minus four minus five, minus minus cancel, five upon five कितना हो गया वन, तो स्लोप ऑफ एसी मिल गया हम लोग को वन। अब दो लाइन अगर परपेंडिकुलर है तो उनके उनके स्लोप का स्लोप का मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, माइनस वन होता है। अब यहाँ पे आप लोग के दो लाइन के स्लोप को मैं कौन से दो स्लोप को मल्टीप्लाई करूं तो मुझे माइनस वन मिलेगा। मैं अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करता हूँ three by two multiply by one, three by two ही मिलता है। अगर three by two multiply by minus one करता हूँ तो माइनस थ्री बाई टू मिलता है, मुझे माइनस वन नहीं मिल रहा है। लेकिन मैं minus one multiply by one करूँ तो माइनस वन मिलता है। तो here here what, here slope of line A B multiply by slope of line AC क्या हो जाएगा, minus one multiply by one, that is equal to minus one. Therefore मैं बोल सकता हूँ A B is perpendicular to AC, ठीक है, तो मतलब therefore A B is perpendicular to AC, therefore triangle ABC is right angle triangle. और कौन से एंगल पे राइट एंगल है दोस्तों, तो देखो दोनों में कॉमन पॉइंट कौन सा, ए, तो right angle triangle at angle A, therefore हमारा हो गया answer. Therefore without using the Pythagoras हम लोगों ने प्रूफ कर दिया कि एबीसी रिप्रेजेंट कर रहे हैं vertices of right angle triangle. Last में वो स्टेटमेंट लिख देना आप लोग को, बहुत इजी तरीके से हम लोग को ये आंसर मिल गया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब find the slope of the line which makes angle of 45 degree with the positive direction of y axis measure in anti clockwise, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले अपन इस चीज को समझने के लिए डायग्राम बनाएंगे। अगर डायग्राम नहीं बनाएंगे तो समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा आप लोग के लिए। देखो मैं यहाँ पर इसको डायग्राम को यहाँ पर मैं आप लोग को दिखा दे रहा हूँ। ये चीज हो जाती है हमारी, ये होता है हमारा एक्स एक्सिस और वर्टिकल वाला हमारा क्या हो जाता है वाई एक्सिस। यहाँ पर मैं लिखता हूँ एक्स एक्सिस और यहाँ पर मैं लिखता हूँ वाई एक्सिस, ठीक है। अब क्या करूंगा, ध्यान दो, हम लोग को पता चलना, पता करना है find the slope of the line which makes angle of 45 degree with positive direction of y axis. हम लोग क्या करना है, वाई एक्सिस के साथ positive direction y of axis के साथ क्या बना रहा है, वो एंगल बना रहा है। तो यहाँ पर देखो मैंने लाइन खींच लिया। अब देखो मैंने ऐसा लाइन ही क्यों खींचा, अलग लाइन क्यों नहीं खींचा, वो अभी आप लोगों को क्लियर होगा। वाई एक्सिस कहाँ पे, यहाँ पे। पॉजिटिव एक्सिस कहाँ पे, नीचे क्या ऊपर, ऊपर, ठीक है, ये समझ में आ गया। तो हम लोग को ऊपर साइड वाला चाहिए। अब उसके साथ एंटी क्लॉकवाइज में जाओ तो एंटी क्लॉकवाइज ही है। अब वाई एक्सिस के साथ ही जो एंगल बना रहा है वो बना रहा है मेरा 45 डिग्री।
ठीक है। अब हम लोग को एंगल चाहिए होता है एक्स एक्सिस के साथ, मतलब हम लोग को ये एंगल चाहिए होता है, पूरा एंगल, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर एक्सिस को शिफ्ट करूं, मैं एक्सिस को शिफ्ट करूं, आप लोग ध्यान देना, इस पॉइंट पे मैं एक्सिस को शिफ्ट कर रहा हूं। अब अगर गौर करो तो ये एंगल 45 है तो ये भी 45 हो जाएगा, और पूरा एंगल क्या हो जाएगा, ये देखो ये 90 हो जाएगा, तो 90 प्लस 45 कितना हो जाएगा दोस्तों, इस तरीके से हम लोग को निकालना होगा। तो मेरे हिसाब से आप लोग को ये फंडा क्लियर हो जाएगा, मैंने किस तरीके से डायग्राम बनाया हुआ है। हम लोग क्या फाइंड करना है, हम लोग को फाइंड करना है स्लोप, स्लोप फाइंड आउट करना। तो हमारे पास थीटा है, theta is equal to what, 90 plus 45 यानी 135 डिग्री, या फिर आप लोग सिर्फ 90 प्लस 45 ही रखोगे तो भी चलेगा, ठीक है। ये हमारा थीटा है। चलो अब स्टार्ट करते हैं। हमारे पास m का वैल्यू यानी m यानी ये स्लोप, स्लोप का फॉर्मूला क्या था, tan theta, ठीक है, tan 90 प्लस 45। अब 90 प्लस 45 देखो कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है दोस्तों, after school then college, second quadrant में आता है आफ्टर स्कूल then college, वहां पे साइन और कोसेक पॉजिटिव होता है, tan नेगेटिव होता है, तो यहाँ पर डाल दो नेगेटिव। अब tan आएगा कि कॉट आएगा वो चेक करने का, अगर 90 है, 90 या 90 का देखो ऑड मल्टीपल है तो यहाँ पर क्या आता है नेगेटिव, और tan का क्या हो जाता है कॉट हो जाता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कॉट 45 डिग्री। 90 मतलब क्या होता है पाई बाय टू, इससे याद रखने का, पाई बाय टू यानी अपॉन में टू आ रहा है, मतलब कितना होने वाला है tan का कॉट, साइन का कॉस, अपॉन में टू, साइन का कॉस, tan का कॉट और सेक का हो जाएगा कोसेक, इस तरीके से होता है। अब माइनस को tan 45 की वैल्यू वन, इस तरीके से हम लोग को m की वैल्यू कितनी मिल गई माइनस वन, ठीक है। इस तरीके से हम लोग ने आंसर निकाल लिया। अब आगे बढ़ते हैं। Question number eight, find the value of k for which the following points are collinear. Collinear मतलब क्या होगा, देखो यहाँ पर एक लाइन मैंने बना लिया, यहाँ पर लिखा मैंने P, यहाँ पर लिखा मैंने Q, यहाँ पर मैंने लिखा R। मुझे क्या बोला, ये पॉइंट्स क्या है, कोलिनियर है, तो यहाँ पर k minus one लिख दिया, यहाँ पे टू वन लिख दिया और यहाँ पे फोर कॉमा फाइव लिख दिया। अगर कोलिनियर पॉइंट्स है मतलब मैं ऐसा बोल सकता हूँ slope of PQ is equals to slope of QR, ऐसा लिख दिया। अब दोनों का स्लोप क्या है, इक्वल है। जब स्लोप इक्वल होगा तो क्या हो जाएगा, दोनों का फॉर्मूला डालता है अपन। स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, slope is equal to y two minus y one upon x two minus x one, ये फॉर्मूला होता है। बस इसको डालते हैं, आंसर निकालते हैं। मैं यानी क्या, देखो y2 को अपन ने लिया वन, ये y, ये x होता है, ये y होता है, तो y मैंने one minus of minus one upon two minus k. यहाँ पर भी same five minus one upon four minus two, five minus one four minus two, ठीक है, समझ में आ गया। आगे बढ़ता है, ओके। अब माइनस माइनस प्लस, तो ये क्या जाएगा two upon two minus k, four upon two, two two cancel, यहाँ पे क्या बच गया टू, इस देखो ये भी टू टू कैंसिल, यहाँ पे भी बच गया वन, तो one equal to two minus k, k को यहाँ पर ले लो, टू के इक्वल टू, देखो के नेगेटिव इस साइड आ गया तो पॉजिटिव और वन इस साइड आ गया तो नेगेटिव, तो इंप्लाई ये करता है के की वैल्यू कितनी मिल गई हम लोग को, वन मिल गई।
इस तरीके से हमने टू माइनस वन वन निकाल लिया। तो के की वैल्यू बहुत ईजी तरीके से आगे, इसको भी फटाफट आप लोग नोट कर लीजिए। हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन नंबर नाइन पे जाते हैं। Find the acute angle between the x axis and line line joining the points A three minus one and B four minus two. हम लोग को ये एक एक लाइन है ए बी जिसमें पॉइंट्स अपने को दिए हुए, ए और बी के पॉइंट्स दिए हुए। हम लोग क्या निकाला, acute angle between the x axis and and what line joining the A B. तो सबसे पहले मैं अपने को फंडा समझा देता हूं। हम लोग जो भी स्लोप फाइंड आउट करते हैं ना दोस्तों, वो एक्स एक्सिस से ही फाइंड आउट करते हैं। तो हम लोग को एक्यूट एंगल फाइंड करना है किसके, एक्स एक्सिस के बीच में और इसके बीच में। अब देखो सिंपल है, एक्स एक्सिस का स्लोप कितना होता है आप लोग को पता है। एक्स एक्सिस का स्लोप होता है हमारा जीरो, कितना होता है जीरो। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ M one equal to zero. क्या है वो, एम वन मेरा है slope of slope of x axis, ठीक है। अब स्लोप ऑफ ए बी निकालता हूँ। स्लोप ऑफ ए बी को मैं मान लेता हूँ M two, let m1 is equals to this and m2 is equals to slope of y, so slope of AB, ये लिख दिया मैंने। अब देखो बड़े ही सिंपल तरीके से अपन निकालते हैं। अब AB का स्लोप मुझे फाइंड आउट करना है तो मैं निकाल सकता हूँ इजीली। कैसे, देखो ध्यान देना, मैं सबसे पहले AB बना लेता हूँ। मान लो AB के पॉइंट मुझे दिए हुए थ्री माइनस वन और फोर माइनस टू, तो ये इसको थोड़ा एक्सटेंड करना पड़ सकता है, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करता हूँ नीचे की तरफ। ओके, इसको भी शिफ्ट कर देता हूँ, इसको यहाँ से शिफ्ट करते नीचे की तरफ, यहाँ पे इसको ले लिया, तो यहाँ पे और इसको यहाँ पे, ठीक है। पॉइंट्स क्या है, आ, देखो थ्री माइनस वन यानी x की वैल्यू थ्री, y की वैल्यू माइनस वन यहाँ पे कहीं पे आ जाएगा मान लेते हैं, और फोर माइनस टू एक्स की वैल्यू फोर, y की वैल्यू माइनस टू यहाँ पे कहीं पे आ जाएगा, ठीक है। अब इसको मैं ज्वाइन कर दूंगा तो मेरा ए बी लाइन इस तरीके से जाएगा। ये मेरा हो गया ए, ये हो गया मेरा बी, ए क्या है मेरा थ्री माइनस वन और बी मेरा क्या है फोर माइनस टू। अब लाइन ए बी का मुझे स्लोप निकालना है। अब मुझे पता स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है, we know what is the formula for slope. Slope का फॉर्मूला होता है I M is equals to Y two minus Y one upon X two minus X one, ठीक है। अब वाई टू में लेता हूं, किसको भी ले लो, वाई टू इसको ले लो, ठीक है। तो फोर माइनस टू, तो यहाँ पर वाई टू की वैल्यू कितनी है minus two, minus of minus one, इस तरीके से आ जाएगा। एक्स टू की वैल्यू है फोर, फोर माइनस थ्री, ठीक है। अब minus minus plus, minus two plus one, ठीक है। और ये फोर माइनस थ्री कितना हो गया वन, ठीक है। माइनस प्लस कितना हो गया माइनस वन अपॉन वन, यानी कितना हो गया माइनस वन। तो एम टू हमारा कितना आ गया माइनस वन। अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग को पता है दोनों के बीच का इंक्लिनेशन जो होता है वो कैसे दिया जाता है। तो tan theta angle between the two lines कैसे निकालते हैं, m one minus M two upon one plus M one M two, ठीक है। अब slope of line x axis कितना होता है, m1 की वैल्यू कितनी हो जाएगी जीरो, एक्स एक्सिस का स्लोप कितना होता है जीरो, मैंने पहले ही बताया था। तो tan theta equal to what, M one zero minus, अब यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे ध्यान देना, m2 की वैल्यू कितनी आई दोस्तों, माइनस वन आई, तो यहाँ पे minus one, one plus M one की वैल्यू कितनी है zero multiply by minus one, zero multiply by anything zero, zero. अभी ऊपर देखो यहाँ पे ध्यान दो, माइनस माइनस क्या हो गया plus one upon one plus zero, यहाँ पे क्या हो गया one upon one, mod of one is what one, तो tan theta की वैल्यू हमें कितनी मिल गई वन। क्लियर हो गया इतना। अब आगे क्या, अब ध्यान दो यहाँ पे दोस्तों, तो हम लोग समझ में आएगा थीटा की वैल्यू वन कब होती है, थीटा की वैल्यू वन कब होती है दोस्तों, थीटा की वैल्यू वन जब थीटा की, जब टैन क्या होता है 45 या फिर पाई बाय फोर होता है। तो यहाँ पर थीटा की वैल्यू अपने को कितना मिल गया 45 डिग्री। तो यहाँ पर angle between X axis and line A B is what 45 degree. इस तरीके से हम लोग को मिल गया। तो बहुत इजी तरीके से हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 9 भी सॉल्व कर लिया। अब क्वेश्चन नंबर 10 मैं चाहता हूँ कि आप लोग करें सिंपल सा formula m is equal to y two minus y one upon x two minus x one का फॉर्मूला का इस्तेमाल करना है। मैं ये करवाता हूँ। If question number 11, if points A B and C lie on the line, show that A upon B plus B upon K is equals to, uh, A upon H plus B upon K equal to 1। ये प्रूफ करना है। ये H है दोस्तों, इसको जरा मैं सही कर देता हूँ, A upon H, ठीक है। तो ये आपने को प्रूफ करना है। तो ये बहुत इजी है, कुछ मुश्किल नहीं आएगी इसमें आप लोग को। मैं बताता हूँ कैसे है। अगर कोई लाइन है उस पर अगर तीनों पॉइंट्स लाई कर रहे हैं तो ए बी सी, सी है, हाँ, यहाँ पर क्या ए कॉमा बी, ये क्या जीरो कॉमा के, ये क्या H comma K, H comma zero. जब ऐसा लाई करे तो मैं बोल सकता हूँ slope of A B is equal to slope of B C, simple. तो यहाँ पर वही लिखने वाला हूँ। तो यहाँ पर A comma B comma C are collinear, समझ में आया। अब कोलिनियर है, that means slope of line A B equal to slope of B C, simple हो गया। तो स्लोप ऑफ बी सी, अब y two minus y one upon x two minus x one, slope का फॉर्मूला साइड में लिख लेते हैं। फॉर्मूला क्या, y two minus y one upon x two minus x one. चलो अब सबसे पहले ए बी के लिए अप्लाई करते हैं। ए बी मतलब k minus zero upon zero minus h. इसके पास जाते हैं, यहाँ पे ए बी है तो यहाँ पर b minus k upon a minus zero, इस तरीके से आ गया। ओके, अब यहाँ पे k minus zero क्या आ जाए, k upon minus H, और b minus के को मैं वैसे ही रखता हूँ, a को भी मैं वैसे ही रखता हूँ। A को उठा के यहाँ पे लेके जाता हूँ तो ये क्या हो जाएगा ए के, और इसी के साथ साथ माइनस एच को यहाँ पे लेके जाता हूँ तो ये क्या हो जाएगा बी माइनस के। ठीक है, यहाँ तक दोस्तों सिंपल है यहाँ तक। आगे क्या, अब a into के, अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ए के यहाँ पर क्या हो जाएगा minus H B plus B K. ठीक है, अब देखो पॉजिटिव वाले एक साइड में ले लेते हैं अपन, पॉजिटिव वाले एक और, सॉरी यहाँ पर एच के हो जाएगा, मैंने बी के लिख दी गलती से। देखो एच को मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा एच के। अब क्या करेंगे, पॉजिटिव सारे के सारे टर्म्स पॉजिटिव में लिखना है तो अपन क्या करेंगे नेगेटिव इस साइड में लेके आ जाएंगे, तो A K plus H B equal to H K. अब ध्यान दो सारे के सारे टर्म पॉजिटिव में तो आ गए। अब हम लोग को उस साइड में क्या चाहिए, वन चाहिए। वन कैसे लाएंगे दोस्तों, डिवाइडेड बाय एच के से डिवाइड कर दो। अगर जैसे मैं एच के से डिवाइड करता हूं तो A K plus H B upon H K equal to one हो जाएगा। समझ में आ गया। अब इसके पास जाएगा ए के अपॉन एच के, और यहां पर क्या H B upon H K, K K cancel, A upon H plus H S cancel, B upon K.
equal to one, therefore proved. इस तरीके से ये क्वेश्चन को भी हम लोग ने क्या कर लिया, प्रूव कर लिया। तो बड़े ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे एक्सरसाइज में, फटाफट से हो भी गया, बहुत ही छोटा सा वीडियो बना और आप लोग इसको बहुत अच्छे तरीके से कर लेंगे, मैं जानता हूँ। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन में डाउट आ, जैसे क्वेश्चन नंबर जो मैंने आप लोगों के लिए टेन छोड़ा हुआ है उसमें अगर डाउट आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, अदरवाइज मेरे से इंस्टाग्राम पे शेयर कर दीजिएगा, मैं वहाँ पे आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। तो वो भी सारे क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आए होंगे। अगर समझ में आए हैं तो like the video, share the video, subscribe our channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पे इसके आगे वाला पार्ट देखेंगे, जहाँ पे एक्सरसाइज नंबर 5.3 स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए stay tuned and good bye.